हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से। और आज हमारे पास तीन खबरें हैं जो यूनिवर्सिटी कॉलेजेस से जुड़ी हुई हैं। सबसे पहली जो खबर है वो ये है कि जो सेमेस्टर में स्पेशल बैक के रिजल्ट जारी कर दिए गए हैं। दूसरी न्यूज़ है कि 2021 नहीं, अब सेशन 2022 यानी 2022 से लागू हो नई शिक्षा नीति, इस बात की मांग की गई है। और जो हमारी तीसरी खबर है वो है कि यूजी पीजी के छात्रों को भी प्रोन्नत करने की मांग की गई है। तो चलिए फिर एक एक खबर को समझ लेते हैं क्या है, बहुत जल्दी बिना समय गंवाए। पहली खबर है सेमेस्टर में स्पेशल बैक के रिजल्ट जारी। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय ने दिसंबर 2020 में सेमेस्टर कोर्स में हुई स्पेशल बैक परीक्षाओं के रिजल्ट जारी कर दिए हैं। इसमें एमए ड्राइंग और पेंटिंग, अर्थशास्त्र, अंग्रेजी, भूगोल, हिंदी, होम साइंस, इतिहास, राजनीति विज्ञान, संस्कृत, फिजिकल एजुकेशन, समाजशास्त्र, music fourth semester, MA Hindi home science, MA Hindi home science, maths, राजनीति विज्ञान, मनोविज्ञान, संस्कृत, समाजशास्त्र second semester, BBA BCA second semester, fourth semester and six semester, BSc computer science fourth and six semester, BSc home science six semester, BJMC second fourth semester, BA LLB second, fourth, sixth, eighth and tenth semester, MSc agriculture agronomy, chemistry and soil science और हॉर्टिकल्चर, ये सारे सब्जेक्ट शामिल हैं। तो ये हमारी पहली खबर थी सेमेस्टर में जो स्पेशल बैक के रिजल्ट हैं वो आ गए हैं। ठीक है, अब हम चलते हैं अपनी दूसरी खबर की तरफ। दूसरी हमारी खबर है कि जो नई शिक्षा नीति है वह 2021 से नहीं सत्र 2022 से लागू हो। लखनऊ विश्वविद्यालय के बाद मेरठ में भी जो शिक्षक संगठन है उन्होंने नई शिक्षा नीति को इसी सत्र से लागू करने के फैसले का विरोध किया है। मोटा अध्यक्ष डॉक्टर निवेदिता मलिक ने उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा को भेजे प्रत्यावेदन में छात्र हित में विचार करने की अपील की है और उन्होंने ऐसा कहा है, डॉक्टर दिनेश शर्मा जो कि उच्च शिक्षा मंत्री हैं, उनसे ये कहा है कि जो नई शिक्षा नीति है, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है, वो 2021 से नहीं 2022 के सत्र से लागू हो। ये थी हमारी दूसरी खबर। अब हम चलते हैं तीसरी खबर की तरफ। जिस तरह से आपने अभी देखा हाल ही में सीबीएसई क्लास ट्वेल्थ और यूपी बोर्ड क्लास ट्वेल्थ के छात्रों को भी प्रोन्नत करने का, प्रमोट करने का फैसला लिया गया है केंद्र सरकार के द्वारा और राज्य सरकार के भी द्वारा। तो इसी तरह मांग की जा रही है कि यूजी पीजी में भी अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट में भी छात्रों को भी प्रोन्नत किया जाए, कि यूजी पीजी के छात्रों को भी प्रोन्नत करने की मांग की गई है। तो अब विश्वविद्यालयों में भी, यूनिवर्सिटीज में भी इस सत्र में प्रोन्नत की मांग बहुत ज्यादा उठने लगी है। लखनऊ यूनिवर्सिटी के एडेड कॉलेज के जो टीचर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं डॉक्टर मनोज पांडे, उन्होंने गुरुवार को उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा को पत्र भेजकर सत्र 2020 और 21 सेशन 2020 और 21 की परीक्षा एक स्थगित कर स्नातक और स्नातकोत्तर यानी यूजी, अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट के विद्यार्थियों को भी प्रोन्नत करने की मांग की है और बहुत ही जल्द इस पर भी फैसला आ जाएगा। तो दोस्तों, ये थी आज की यूनिवर्सिटी और कॉलेज से जुड़ी हुई खबरें और इसी तरह आगे की खबरें पाने के लिए भी तुरंत सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। War of Aspirants चैनल जो आपके लिए लाता रहेगा आगे भी ऐसी ही नई नई खबरें।